हमारे Ayurved TV को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए लाल सब्सक्राइब बटन को दबाइए और उसे दबाने के बाद बेल आइकन के बटन को दबाइए ताकि आने वाले नए वीडियोस के अपडेट्स आपको रेगुलरली मिलती रहे।
दोस्तों, अदरक एक ऐसा भारतीय मसाला है जो हर घर में रोजाना इस्तेमाल होता है। इसकी तासीर गर्म होने के कारण सर्दियों में इसका ज्यादा सेवन किया जाता है। इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट गुण न सिर्फ बीमारियों को दूर करते हैं, बल्कि ये चेहरे की रौनक बढ़ाने में भी आपकी मदद करता है। तो चलिए जानते हैं कि किस तरह अदरक के इस्तेमाल से आप ब्यूटी से जुड़ी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। पहला, त्वचा का ढीलापन दूर करता है। अदरक में मौजूद 40 से अधिक antioxidant compound anti ageing process को धीमा कर देते हैं। इससे त्वचा में कसावट और लचीलापन आता है, जिससे आप लंबे समय तक जवां नजर आते हैं। अदरक या इसके पाउडर में समान मात्रा में शहद, चंदन पाउडर और नींबू का रस मिलाकर हफ्ते में दो बार आधे घंटे के लिए चेहरे पर लगाइए। जब ये सूख जाए तो ताजे पानी से धो ले। दूसरा, झुर्रियों से निजात। अदरक के सेवन से शरीर की कोशिकाओं में रक्त संचार सही से होता है, जिससे झुर्रियां दूर होने के साथ साथ त्वचा में निखार भी आता है। तीसरा, अदरक से पाए इवन टोन स्किन। अदरक में पाए जाने वाले एंटीऑक्सीडेंट और स्किन टोनिंग गुणों के कारण स्किन में चमक आती है। इसके लिए अदरक के रस में शहद और नींबू का रस मिलाकर चेहरे पर लगाइए और सूख जाने पर ठंडे पानी से धो ले। इवन टोन स्किन पाने के लिए इसे दिन में दो या तीन बार लगाइए। चौथा, खील मुहासों से छुटकारा। अदरक में एंटीसेप्टिक गुण होते हैं। ऐसे में रोजाना इसका सेवन करने से दाग धब्बे और कील मुहासे दूर हो जाते हैं। पांचवा, स्किन जलन से राहत। त्वचा में किसी भी प्रकार की जलन होने पर अदरक के रस को उस हिस्से पर लगाइए, इससे आपको तुरंत आराम मिलेगा। छठा, त्वचा को करे डिटॉक्स। अदरक से चेहरे में मौजूद बैक्टीरिया और विषैले पदार्थ बाहर निकल जाते हैं। इसके लिए आप अदरक के रस को चेहरे पर लगाकर 10 से 15 मिनट के लिए छोड़ दे। जब ये सूख जाए तो ताजे पानी से चेहरा साफ कर ले, इससे आपकी स्किन डिटॉक्स हो जाएगी। सातवां, रिमूव करे स्किन टैग्स। स्किन टैग्स को हटाने के लिए अदरक को बारीक काटकर उस हिस्से पर पांच मिनट के लिए रख दे।
ऐसा दिन में दो बार नियमित रूप से करने पर स्किन टैग सिकुड़ जाएँगे और त्वचा सॉफ्ट और क्लीन हो जाएगी। आठवां, चेहरे पर लाए निखार। अदरक का इस्तेमाल त्वचा में नेचुरल चमक लाने के लिए भी किया जा सकता है। अदरक के रस को गुलाब जल और शहद मिलाकर चेहरे पर 20 मिनट तक लगा दीजिए, फिर ताजे पानी से चेहरा धो ले। ऐसा नियमित रूप से करने पर आपके चेहरे पर नेचुरल चमक आ जाएगी। नौवा, डैंड्रफ को दूर करे। अगर आपको डैंड्रफ की समस्या है तो हफ़्ते में दो बार अदरक के तेल को स्कल्प पर लगाइए। इससे आपकी समस्या कुछ ही समय में दूर हो जाएगी। दसवां, तेज़ी से बढ़ाते हैं बाल। इसके नियमित इस्तेमाल से स्कैल्प का ब्लड सर्कुलेशन बढ़ता है, जिससे बाल तेज़ी से लंबे होते हैं। इतना ही नहीं, इसका इस्तेमाल दो मुहे बालों की समस्याओं को भी दूर करता है। इसके लिए अदरक पाउडर में दही मिक्स करके स्कल्प और बालों में लगाइए। 10 से 15 मिनट बाद बालों को ताजे पानी से धो ले। ऑयली स्कल्प से आपको निजात मिलेगी। ये सिर्फ़ बालों को झड़ने से नहीं रोकता, बल्कि ऑयली स्कल्प को भी ठीक करता है। इसके लिए अदरक और नींबू का रस मिलाकर बालों की जड़ों में लगाइए। एक घंटे बाद ठंडे पानी से धो दे। हफ़्ते में तीन से चार बार इसका इस्तेमाल करने से बालों में सीबन का उत्पादन कम हो जाएगा और ऑयली स्कल्प की समस्या दूर हो जाएगी।